Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Types of riveting joints, यानी कि riveting joints के टाइप्स के बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। इससे जस्ट पहले हमने ये वीडियो की थी, उसमें Types of rivet, rivet और Types of rivet के बारे में हमने डिस्कशन किया था कि Rivet कितने टाइप्स के होते हैं। ये riveting joints के टाइप्स के ऊपर है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। Riveting joint मेनली दो टाइप्स के होते हैं। पहला होता है लैप joint और दूसरा टाइप होता है but joint. Lap joint में एक प्लेट के ऊपर दूसरी प्लेट ओवरलैप होती है, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, जबकि but joint में दो प्लेट को आमने सामने में रख करके उसके एजेस को, किनारों को आजू बाजू में सटा करके उसे फिर जॉइन किया जाता है। अब जो हमारा लैप joint है वो फर्दर तीन टाइप्स में सब डिवाइडेड है ना, तीन टाइप के होते हैं। तो सबसे पहला टाइप है Single row lap joint. इसमें क्या होता है, Rivet की सिर्फ एक ही रो होती है, यानी एक ही लाइन होती है, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, और एक ही लाइन में एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पर सारे rivets जो है वो लगे रहते हैं। ये हो गया Single row lap joint. दूसरा होता है double row chain lap joint. जैसे कि नाम से ही क्लियर है, डबल रो है, यानी कि इसमें rivets की दो रो हैं। यहाँ पर आप लेफ्ट साइड में जो देख रहे हैं वो टॉप व्यू है, जबकि राइट साइड में जो देख रहे हैं वो आप इसका साइड व्यू है, फ्रंट व्यू है, है ना। तो इसमें दो रो रहेंगे, लेकिन ये चैन लैप joint है, इसलिए सारे Rivet जो है वो आपस में पैरेलल रहेंगे, एक ही लाइन से रहेंगे, है ना, इसलिए इसे चैन लैप joint कहा जाता है, double row chain lap joint. इसी में अगर तीन रो रहेंगे rivets के तो उसे कहा जाएगा triple row chain lap joint. ठीक है फ्रेंड्स, उसको अलग से मैंने सब डिवाइड नहीं किया है क्योंकि मैं यहीं पे आपको समझा दे रहा हूँ। तीन रो रहेंगे तो triple rivet, triple row chain lap joint हो जाएगा। अब नेक्स्ट जो है वो है double row zig zag lap joint. देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर डबल रो यानी कि दो रो है। जिग जैग का मतलब क्या हुआ, जो देखिए पहला वाला लाइन में जहाँ पे Rivet लगा हुआ है और दूसरे लाइन में जो Rivet लगा हुआ है उसका पोजीशन चेंजिंग है। अगर हम उसे मैच करें एक दूसरे से तो वो जिग जैग शेप बनेगा, इसलिए इसे डबल रो जिग जैग जो Rivet joint कहा जाता है। अगर सेम इसी पोजीशन में तीन रो रहेंगे rivets के तो उसे कहा जाएगा triple row zig zag lap joint. ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हो गया आपका लैप joint. अब बात करते हैं हम but joint की।
but joint में दो पार्ट्स को आपस में जॉइन करने के लिए अलग से एक प्लेट का इस्तेमाल किया जाता है, जिस प्लेट को, जिसे स्ट्रैप कहा जाता है या फिर कवर प्लेट कहा जाता है। तो यहाँ पर आप इमेज में देख रहे हैं, यहाँ पे सिंगल प्लेट या फिर सिंगल स्ट्रैप यूज़ की गई है, तो इसे Single strap but joint कहा जाएगा। अगर दो प्लेट्स का इस्तेमाल किया जाएगा तो उसे Double strap but joint कहा जाएगा। तो सिंगल स्ट्रैप या फिर डबल स्ट्रैप का कॉन्सेप्ट आप यहाँ पे क्लियर हो गया है। अब आगे देखते हैं। अब नेक्स्ट है आपका, देखिए single row single strap butt joint. देखिए यहाँ पर क्या है, दोनों प्लेट में सिंगल सिंगल रो है ना, और एक स्ट्रैप का यूज किया गया है टॉप पे, तो ये हो गया आपका single row single strap butt joint. अब नेक्स्ट है double row single strap joint butt joint, है ना। तो इसमें देखिए दोनों साइड में दो दो रो हैं, है ना, और सिंगल स्ट्रैप का यूज किया है तो किया गया है, तो ये हो गया सिंगल स्ट्रैप, है ना। Double row single strap butt joint, इसको आप double row single strap chain butt joint भी बोल सकते हैं, क्योंकि जो rivets है वो एक ही लाइन पे है। नेक्स्ट है double row zig zag rivet butt joint, है ना। तो यहाँ पर देखिए डबल रो है और लेकिन जो rivets है, है ना, वो जिग जैग पाथ पर है, यानी कि एक ही लाइन पर नहीं है, उनका जो पाथ है वो जिग जैग वे में है, इसीलिए इसे double row zig zag rivet butt joint कहा जाएगा। और यहाँ पर एक स्ट्रैप का इस्तेमाल किया गया है तो इसे single strap zig zag rivet butt joint कह सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे Types of rivet joint. उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।